Hello everyone, welcome back to Let's Learn With Me आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं EBS वर्कशीट जो की है UKG क्लास के लिए बहुत ही एलफुल वर्कशीट है ये इसे आप इजली प्रिपेर कर सकते हैं और प्रैक्टिस करा सकते हैं UKG क्लास से रिलेटेड और भी वर्कशीट देखना चाते हैं तो चैनल पर UKG की प्लेइलिस्ट चेक कीजिए या फिर इस प्लेइलिस्ट की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी वहाँ से भी आप देख सकते हैं तो चलिए देखते हैं आज की वर्कशीट और अगर आपको ये वीडियो हेलफफुल लगे तो प्लेज इसे लाइक और शियर जरूर करें और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दी गई हैं साथ में इनके नेम भी लिखे हैं इसके अपोजिट साइड इनके बारे में लिखा हुआ है तो इन्हें रीट करना है और करेक्टली मैच करना है कि यह चीजें क्या है जैसे कि फर्श्ट यहाँ पर है लोटस तो lotus क्या है? यहाँ पर देखिए लिखा है national bird, national fruit, national flower, national flag lotus क्या है? national flower है, इसे क्या करेंगे? match कर देंगे फिर next यहाँ पर है tricolor, tricolor क्या है? national flag है जिसे कि हम हिंदी में बोलते हैं तिरंगा इसे match कर देंगे, फिर यहाँ पर है mango, mango is our national fruit तो इसे match कर देंगे, इसके साथ में, next is peacock, peacock is our national bird, तो इसे match कर देंगे यहाँ पर, इस तरीके से, next is things we get from, यहाँ पर हमें कुछ animals के name दिये हैं, और इसके सामने कुछ चीजों के नाम लिखे हैं, तो यहाँ पर बताना है कि particular animals से हमें कौन सी चीज मिलती है, जैसे कि first है, egg, honey या फिर milk, correct answer is honey, इसे टिक कर देंगे, next is cow, और यहाँ पर option है, milk, wool, honey, cow से हमें क्या मिलता है, milk मिलता है, इसे टिक करेंगे, next is hen, यहाँ पर है egg, milk, wool, तो hen हमें क्या देती है, egg देती है, यहाँ पर टिक कर देंगे, egg को, फिर है sheep, और option दिया गया है, milk, wool, honey, तो sheep से हमें क्या मिलता है? wool मिलता है, इसे tick कर देंगे next question is, find sense organs यहाँ पर कुछ body parts name लिखे हैं इनमे sense organs find करना है जैसे कि first है nose, तो nose क्या है? sense organ है, इसे circle कर देंगे फिर यहाँ पर leg है, leg sense organ नहीं है mouth sense organ नहीं है ears, ears क्या है? sense organ है तो इसे इस तरीके से circle कर देंगे फिर face, यह sense organ नहीं है hand भी नहीं है, skin है तो skin को क्या करेंगे? circle करेंगे hair, sense organ नहीं है tongue है, तो tongue को circle कर देंगे lip नहीं है, eyes, sense organ है तो इसे circle कर देंगे next question is, tick the correct answer यहाँ पर हमें कुछ images draw करके दी गई है and यहाँ पर कुछ options है तो images को identify करना है कि यह किस festival से related है और यहाँ उस festival को tick कर देना है जैसे कि first यहाँ पर बना हुआ है पिछकारी है, colors है तो यह हम किस festival में use करते हैं किस festival से related है यहाँ पर option दिया गया है holy, diwali so correct answer is holy next is moon moon related होता है किस से दशहरा या फिर ईद moon related होता है ईद से इसे tick कर देंगे यहाँ पर crackers है crackers हम use करते हैं कब diwali या holy में, diwali में use करते हैं यहाँ पर diwali को tick करेंगे फिर यहाँ पर एक Christmas tree और यह related है Christmas से तो इसे tick कर देंगे next question is put the letters in order to make name of land transport यहाँ पर हमें कुछ letters दिये गए है इन्हें correct order में लगाना है जिससे कि यह land transport के name बने जैसे कि first यहाँ पर है R A C तो यह हो जाएगा C A R car, car क्या है land transport है, यह car बन जाएगा फिर यहाँ पर है U S B तो इसे हम अगर order में लगाएंगे तो यह हो जाएगा B U S बस यहाँ पर लिख देंगे B U S फिर है J P E E तो यह हो जाएगा J E P Jeep तो यह हो जाएगा T R U C K ट्रक यहाँ पर है B E I K तो यह हो जाएगा B I K E B I K Next question is Color the name of water transport यहाँ पर हमें कुछ transports name दिये गए है इनमें बताना है कि water transport कौन से है उन्हें color कर देना है जैसे कि first यहाँ पर है Bike Bike क्या है? Land transport है Boat Boat क्या है? Water transport है तो इसे color कर देंगे फिर यहाँ पर है Car Car land transport है Submarine यह water transport है तो इसे भी इस तरीके से color करेंगे फिर यहाँ पर है train यह land transport है Ship water transport है तो इसे color करेंगे Cycle यह land transport है Sail boat Sail boat क्या है? Water transport है तो इसको color कर देंगे इस तरीके से इस question को complete करेंगे Next question is Where do animal live? Match यहाँ पर हमें कुछ animals के name दिये हैं यहाँ पर उन जगों के नाम लिखे हैं जहाँ पर यह animals रहते हैं तो इन्हें correctly match करना है जैसे कि first यहाँ पर है dog तो dog कहाँ पर रहता है यहाँ देखिए den, web, antil, kennel, nest डॉग रहता है kennel में तो इसे हम match कर देंगे इसके साथ फिर यहाँ पर ant, ant कहाँ पर रहती है antil में तो इसे match कर देंगे, loin रहता है den में इसे match कर देंगे den के साथ, bird कहाँ पर रहती है nest में तो इसे nest के साथ match करेंगे और spider रहता है web में तो इसे match कर देंगे web के साथ यहाँ पर हमें कुछ statement दिये गए हैं इन्हें carefully read करना है अगर statement correct है तो यहाँ पर हम tick लगाएंगे और wrong है तो cross कर देंगे जैसे कि first है tiger is our national animal this is a correct statement तो इसे हम क्या करेंगे tick कर देंगे next is holy is a festival of light this is a wrong statement holy क्या है festival of color तो यहाँ पर light लिखा है यह wrong है इसे क्या करेंगे cross करेंगे next is fruits are healthy for us this is a correct statement यहाँ पर tick करेंगे फिर आप we never eat healthy food this is a wrong statement we always eat healthy food इसे क्या करेंगे cross करेंगे we all need water this is also a correct statement tick कर देंगे आपर potato is a fruit this is a wrong statement potato is a vegetable so we cross it तो यह थी आज की UKG class की EBS worksheet hopeful वीडियो आपके लिए helpful रही होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी helpful लगी तो please इसे like करें जादा से जादा शेयर करें और चैनल पर नए आए हैं तो subscribe कर लिजे मिलते हैं next वीडियो में new topic के साथ तब तक के लिए take care and bye bye बाय झाल हिए ए छइ बाय दूट झाल हूआ झाल हूआ झाल हुआ करें लगी जयोंपके लगाँ हूआ हूआ झाल हूआ जुल झाल हूआ हूआ है।